सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे Electrical Tutorial चैनल पे। यहाँ पर हम लोगों ने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के Electromagnetic Theory या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड से एक Numerical Problem को लिया हुआ है, जो कि इस प्रकार से है। Given points E 2 5 1, F minus one four minus two and G 3 minus two four. Find first a unit vector directed from E toward F, second the angle between vector REF and vector REG, third the length of perimeter triangle EFG, fourth the scalar projection of vector REF on vector REG। तो हम लोगों को इस Numerical Problem को सॉल्व करने के लिए 3 पॉइंट और उनके कोऑर्डिनेट दिए हुए हैं। तो आइए आगे देखते हैं कि हम लोग इस Numerical Problem को दिए हुए पॉइंट के कोऑर्डिनेट का यूज़ करके किस प्रकार से सॉल्व कर पाएंगे। इस Numerical Problem को सॉल्व करने से पहले आप लोग पहले मेरे प्लेलिस्ट पर जाएं Electromagnetic Theory, उस पर मैंने बेसिक्स ऑफ वेक्टर के कुछ वीडियो बनाए हुए हैं। तो पहले आप लोग उस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें, फिर इस Numerical Problem को सॉल्व करेंगे या ट्राई करेंगे तो यह Numerical Problem बहुत ही आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अब हम लोग इस Numerical Problem को सॉल्व करने के लिए हम लोगों को कैलकुलेट करना होगा वेक्टर REF को और वेक्टर REG को और वेक्टर RFG को। तो अब हम लोग बारी-बारी करके इन तीनों वेक्टर को कैलकुलेट करेंगे। तो वेक्टर REF कैलकुलेट करने के लिए हम लोगों को पॉइंट वेक्टर RF से पॉइंट वेक्टर RE को माइनस करना होगा और वेक्टर REG कैलकुलेट करने के लिए पॉइंट वेक्टर RG से पॉइंट वेक्टर RE को माइनस करना होगा और वेक्टर RFG कैलकुलेट करने के लिए पॉइंट वेक्टर G से पॉइंट वेक्टर RF को माइनस करना होगा। तो सबसे पहले हम लोग वेक्टर REF कैलकुलेट करेंगे। तो F के कोऑर्डिनेट से E के कोऑर्डिनेट को माइनस करके यूनिट वेक्टर के साथ लिखते जाएंगे। तो सबसे पहले माइनस वन से टू को माइनस करना होगा, तो हम लोगों को मिलेगा माइनस थ्री और उस पर लगाकर लिखेंगे यूनिट वेक्टर ए एक्स। फिर फोर से फाइव को माइनस करेंगे तो हम लोगों को मिलेगा माइनस वन और उस पर हम लोग लगाकर लिखेंगे यूनिट वेक्टर ए वाई। फिर माइनस टू से वन को माइनस करना होगा तो हम लोगों को मिलेगा माइनस थ्री और उस पर हम लोग लगाकर लिखेंगे यूनिट वेक्टर ए जेड। अब हम लोग वेक्टर आर ई जी को कैलकुलेट करेंगे तो जी के कोऑर्डिनेट से ई के कोऑर्डिनेट को माइनस करना होगा तो थ्री से माइनस करेंगे टू को तो हम लोगों को मिलेगा वन और उस पर लगा कर लिखेंगे यूनिट वेक्टर ए एक्स को। फिर माइनस टू से फाइव को माइनस करेंगे तो हो जाएगा माइनस सेवन और उस पर लगाकर लिखेंगे यूनिट वेक्टर ए वाई को। फिर फोर से माइनस करेंगे वन को तो मिलेगा प्लस थ्री और उस पर लगाकर लिखेंगे यूनिट वेक्टर ए जेड को। अब हम लोग आगे जी के कोऑर्डिनेट से एफ के कोऑर्डिनेट को माइनस करेंगे तो थ्री से हम लोगों को माइनस करना होगा माइनस वन को तो हम लोगों को मिलेगा फोर और उस पर लगा कर लिखेंगे यूनिट वेक्टर ए एक्स। फिर माइनस टू से फोर को माइनस करना होगा तो मिलेगा माइनस सिक्स और उस पर लगा कर लिखेंगे यूनिट वेक्टर ए वाई। फिर फोर से माइनस टू को माइनस करेंगे तो हो जाएगा प्लस सिक्स और यूनिट वेक्टर ए जेड। अब हम लोग आगे इस Numerical Problem को सॉल्व करने के लिए इन तीनों वेक्टर के मैग्नीट्यूड को कैलकुलेट कर लेंगे। मैग्नीट्यूड को कैलकुलेट करने के लिए हम लोगों को यूनिट वेक्टर के कोफिशिएंट का स्क्वायर करके रूट को कैलकुलेट करना होगा। तो पहले अब हम लोग वेक्टर आर ई एफ के मैग्नीट्यूड को कैलकुलेट करेंगे तो लिख लेंगे माइनस थ्री का स्क्वायर फिर प्लस माइनस वन का स्क्वायर फिर प्लस माइनस थ्री का स्क्वायर और इसके रूट को कैलकुलेट करने के लिए पूरे पावर पर लिखेंगे वन बाई टू। और जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे कैलकुलेटर की हेल्प से तो हम लोगों को इसका वैल्यू कितना मिलेगा फोर पॉइंट थ्री फाइव। अब हम लोग वेक्टर आर ई जी के मैग्नीट्यूड को कैलकुलेट करेंगे। तो उसके लिए हम लोगों को स्क्वायर करना होगा वन का, फिर माइनस सेवन का, फिर थ्री का, और हम लोगों को रूट कैलकुलेट करने के लिए इस पर पावर लेना होगा वन बाई टू। और जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोगों को इसका वैल्यू कितना मिलेगा, सेवन पॉइंट सिक्स एट। अब हम लोग वेक्टर आर एफ जी के मैग्नीट्यूड को कैलकुलेट करेंगे तो उसके लिए हम लोगों को स्क्वायर करना होगा फोर का, फिर माइनस सिक्स का, फिर सिक्स का, और पूरे के पावर में लेना होगा वन बाई टू। और जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो इसका वैल्यू हम लोगों को कितना मिलेगा, नाइन पॉइंट थ्री एट। तो अब हम लोग यहाँ पर न्यूमेरिकल प्रॉब्लम के पहले पॉइंट को कैलकुलेट करेंगे, जो कि क्या है, a unit vector directed from E toward F. तो इसके लिए हम लोगों को यहाँ पर फार्मूला अप्लाई करना होगा। तो लिखेंगे यूनिट वेक्टर ए ई एफ, और इसको कैलकुलेट करने के लिए हम लोगों को वेक्टर आर ई एफ पे किसको डिवाइड करना होगा, mod of vector R E F को। अब हम लोग इस पे वैल्यू पुट करेंगे तो न्यूमरेटर पर लिखेंगे minus three unit vector A X minus one unit vector A Y minus three unit vector A Z, और इस पर इस वेक्टर के मैग्नीट्यूड को डिवाइड करना होगा, जो कि कितना है फोर पॉइंट थ्री फाइव। अब हम लोग इसको कैलकुलेटर की हेल्प से सॉल्व कर लेंगे तो हम लोगों को इसका वैल्यू मिलेगा minus zero point six eight nine unit vector A X, फिर minus zero point two two nine unit vector A Y, फिर minus zero point six eight nine unit vector A Z. तो अब हम लोग सेकेंड पॉइंट पर कैलकुलेट करेंगे the angle between vector R E F and vector R E G. तो उसके लिए हम लोगों को फार्मूला अप्लाई करना होगा। तो लिखेंगे theta is equal to cos inverse, और हम लोगों को न्यूमरेटर पे dot product करना होगा वेक्टर आर ई एफ और वेक्टर आर ई जी का, और हम लोगों को डिनोमिनेटर पर इन वेक्टर के मैग्नीट्यूड को मल्टीप्लाई करना होगा। तो लिखेंगे mod of vector R E F into mod of vector R E G. तो अब हम लोग इस पे वैल्यू पुट करके सॉल्व करेंगे। तो लिखेंगे कॉस इनवर्स, तो पहले वेक्टर आर ई एफ के वैल्यू को लिखना होगा जो कि कितना है minus three unit vector A X minus one unit vector A Y minus three unit vector A Z, फिर डॉट का साइन, फिर वेक्टर आर ई जी को लिखेंगे तो one unit vector A X minus seven unit vector A Y plus three unit vector A Z. और डिनोमिनेटर पर हम लोगों को इन वेक्टर के मैग्नीट्यूड के वैल्यू को पुट करना होगा। तो लिखेंगे 4.35 और 7.68, जो कि हम लोगों ने पहले ही कैलकुलेट कर लिया है। अब हम लोग आगे dot product को पहले कैलकुलेट करेंगे। तो लिखेंगे कॉस इनवर्स और माइनस थ्री का वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा माइनस थ्री, और माइनस वन का माइनस सेवन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा प्लस सेवन, और माइनस थ्री का प्लस थ्री के साथ तो हो जाएगा माइनस नाइन, और डिनोमिनेटर को वैसा का वैसा ही रहने देंगे। तो 4.35 इंटू 7.68, और हम लोग इसको सिंप्लीफाई करके लिख पाएंगे कॉस इनवर्स माइनस फाइव और डिवाइड पे 4.35 इंटू 7.68। अब हम लोग इसको कैलकुलेटर की हेल्प से सॉल्व कर लेंगे तो हम लोगों को एंगल कितना मिलेगा 98.60। तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि कैसे दो वेक्टर्स के बीच में एंगल को कैलकुलेट किया जाता है। अब हम लोग इस Numerical प्रॉब्लम पे थर्ड पॉइंट को कैलकुलेट करेंगे, जो कि क्या है, the length of perimeter triangle E F G. तो ट्रायंगल के पेरीमीटर को कैलकुलेट करने के लिए जो हम लोगों ने मॉड या मैग्नीट्यूड कैलकुलेट किया है उसको आपस में क्या करना होगा, ऐड करना होगा। तो हम लोगों को आंसर कितना मिल पाएगा, तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग लिखेंगे Perimeter of triangle E F G. और इसको कैलकुलेट करने के लिए हम लोगों को ये वेक्टर के जो हम लोगों ने मैग्नीट्यूड को कैलकुलेट किया हुआ है उसको आपस में ऐड करना होगा। तो लिखेंगे 4.35 प्लस 7.68 प्लस 9.38। और जब हम लोग इसको ऐड करेंगे तो हम लोगों को आंसर कितना मिलेगा, 21.41। अब हम लोग इस Numerical Problem के फोर्थ पॉइंट को कैलकुलेट करेंगे, जो कि क्या है, the scalar projection of vector R E F on vector R E G. तो इसके लिए हम लोगों को फार्मूला लिखना होगा। तो लिखेंगे वेक्टर आर ई एफ और इस पर Dot Product करना होगा यूनिट वेक्टर ई जी का। और अब हम लोग इस फार्मूले को सिंप्लीफाई करके किस प्रकार से लिख पाएंगे, तो वेक्टर आर ई एफ वैसा का वैसा ही रहेगा और यूनिट वेक्टर किस प्रकार से कैलकुलेट किया जाता है, वेक्टर पे उसके मैग्नीट्यूड को डिवाइड करके। तो इस यूनिट वेक्टर को सिंप्लीफाई करके लिख पाएंगे वेक्टर आर ई जी और डिवाइड पे लेना होगा इसके मैग्नीट्यूड को, तो mod of vector R E G. अब हम लोग इस पे वैल्यू पुट करेंगे। तो इसके पहले हम लोगों ने एंगल कैलकुलेट करते समय dot product of vector R E F and vector R E G को कैलकुलेट कर लिया है, जो कि कितना है माइनस फाइव। और हम लोगों ने वेक्टर आर ई जी के मैग्नीट्यूड को पहले ही कैलकुलेट कर लिया है, जो कि कितना है 7.68। अब हम लोग इसको कैलकुलेटर की हेल्प से सॉल्व करेंगे तो इसका वैल्यू कितना मिलेगा, माइनस जीरो पॉइंट सिक्स फाइव वन। तो इसी के साथ ही हम लोगों का यह Numerical Problem कंप्लीट हुआ, जिस पर हम लोगों ने सीखा कि कैसे यूनिट वेक्टर को कैलकुलेट किया जाता है दिए हुए पॉइंट को यूज़ करके, और हम लोगों ने देखा कि दो वेक्टर के बीच के एंगल को किस प्रकार से कैलकुलेट किया जाता है, और साथ ही साथ हम लोगों ने यहाँ पर सीखा कि दिए हुए कोऑर्डिनेट का यूज़ करके किसी भी ट्रायंगल के पेरीमीटर को किस प्रकार से कैलकुलेट किया जाता है और दिए हुए पॉइंट का यूज़ करके हम लोग किस प्रकार से scalar projection को कैलकुलेट कर पाते हैं। तो अगर आपको यह सब बताने का मेथड, समझाने का मेथड अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, all the best.